Welcome back friends, ये हमारी video number 37 class twelfth computer science with Python series के लिए। और अब हम स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर नंबर सेवन ComputerNetworks को। और इस चैप्टर के अंदर हम उन सभी टर्म्स के ऊपर डिस्कस करेंगे जो कि एक कंप्यूटर नेटवर्क को क्रिएट करने में हेल्प करता है या सिंपली कम्युनिकेशन में हेल्प करता है। तो ये आपका एक थ्योरेटिकल चैप्टर है, तो इसको जो नोट्स है या जो थ्योरी पार्ट है वो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे लिख दिया है। तो स्टार्ट करते हैं एक एक करके जितने भी टर्म्स इस चैप्टर के अंदर हैं इनको हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला जो हमारा टर्म है या टॉपिक है वो है नेटवर्क या सिंपली कंप्यूटर नेटवर्क। अब देखिए कंप्यूटर नेटवर्क किसको बोला जाता है, जब आपकी बहुत सारी जो कंप्यूटिंग डिवाइसेज हैं वो आपस में कनेक्ट होती हैं ताकि हम किसी रिसोर्स को शेयर कर सकें। तो सिंपली इस कनेक्शन को, इस कनेक्टिविटी को हम नेटवर्क कहते हैं। तो सिंपल सी इसकी डेफिनेशन है या इसका सिंपल सी यहाँ पे थ्योरेटिकल पार्ट है। A computer network is a group of computing devices that are connected together to to share resource. अब यहाँ पे देखिए कंप्यूटिंग डिवाइसिंग डिवाइसेस से आपने कंफ्यूज नहीं होना है। कंप्यूटिंग डिवाइसेस मतलब जो इसके अंदर कंप्यूटेशनल पावर्स हैं, यानी कि जो कंप्यूटर की तरह ही काम करता है। जैसे आपका लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, टैबलेट्स हो गए, या सिंपली आपका स्मार्टफोन है, स्मार्ट स्मार्ट वॉचेज़ हैं, तो ये भी आपकी कंप्यूटिंग डिवाइसेज़ हैं। तो इनको भी अगर हम कम, आपका कनेक्ट करते हैं तो सिंपली उसको हम नेटवर्क ही बोलते हैं। तो सिंपल सा है। और ऐसा क्यों किया जाता है, ताकि हम रिसोर्सेज को शेयर करें, कम्युनिकेट हम कर पाएँ, रिसोर्स हम शेयर करें, हार्डवेयर रिसोर्स हो या कोई सॉफ्टवेयर हो। तो सिंपली अगर कंप्यूटिंग डिवाइसेज आपस में कनेक्ट होती हैं किसी भी रिसोर्स को शेयर करने के लिए या सिंपली कम्युनिकेशन के लिए भी, तो सिंपली उसको हम एक नेटवर्क बोलते हैं या कंप्यूटर नेटवर्क बोलते हैं। अब इसके यहाँ पे बेनिफिट्स क्या है नेटवर्किंग के, तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है बेनिफिट्स ऑफ नेटवर्किंग। तो सिंपल सा, it is used for communication and data sharing. यानी कि अगर हम एक नेटवर्क बनाते हैं तो सबसे पहले तो नॉर्मल सी बात है कि आप कम्युनिकेट करेंगे तभी आप एक नेटवर्क क्रिएट करते हैं, और दूसरा हम डेटा को शेयर करते हैं। तो सिंपल सा, अगर हमको डेटा को शेयर करना है या कंप्यूटर अगर सिंपली कम्युनिकेट करना है तो उसके लिए हमको एक नेटवर्क फर्स्टली क्रिएट करना पड़ेगा। एंड नेक्स्ट हमारा यहाँ पे it allows access to remote database और कंप्यूटर, यानी कि एक नेटवर्क की मदद से हम रिमोटली अगर कोई कंप्यूटर है जो सेम प्लेस पे नहीं है, किसी दूसरी जियोग्राफिकल लोकेशन पे है, तो उसको आप एक्सेस कर सकते हैं। या सिंपली आप ऑनलाइन जब बिल पेमेंट करते हैं या शॉपिंग करते हैं तो आपका कंप्यूटर यहाँ पे है और जहाँ पे आप उसको आप जो बिल पेमेंट कर रहे हैं, जो ट्रांजेक्शन आप कर रहे हैं वो कहीं सर्वर पे है। तो सिंपली ये कैसे पॉसिबल है, क्योंकि हमने एक नेटवर्क को यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है। जैसे आपका इंटरनेट है, एक नेटवर्क वहाँ, वहाँ पे क्रिएट होता है, then remotely अगर आपको कोई कंप्यूटर है किसी दूसरी जगह पे है तो सिंपली आप उसे एक्सेस कर सकते हैं, जिसमें सिंपली हम टेलनेट यूज़ करते हैं जो कि रिमोट लॉगिन के लिए यूज़ होता है। तो इसको तो हम आगे डिस्कस करेंगे जो हमारा प्रोटोकॉल है। देन आपका नेटवर्किंग रिड्यूसेस हार्डवेयर कॉस्ट। अगर आप नेटवर्क क्रिएट करते हैं, नेटवर्क आप बनाते हैं, तो ये हार्डवेयर कॉस्ट को भी कम करता है। अब किस तरीके से, इसको ऐसे समझिए, जब भी आप किसी साइबर में जाते हैं या स्कूल्स के अंदर, कॉलेजेस के अंदर, आपने देखा होगा वहाँ पे सिस्टम्स तो बहुत सारे लगे रहते हैं, लेकिन आपको जो प्रिंटर है या और कोई मशीन्स हैं वो केवल एक ही होती है और उन सभी मशीन से केवल एक ही प्रिंटर को हम वहाँ पे कनेक्ट करते हैं। तो उससे क्या होता है, आपके हार्डवेयर का कॉस्ट वहाँ पे बचता है। अगर हम नेटवर्क क्रिएट ना करें और हर पीसी के साथ उसका ही अपना एक प्रिंटर दे दें तो हार्डवेयर कॉस्ट भी हमारा बढ़ेगा, स्पेस भी हमारी ज़्यादा लगेगी। या सिंपली अगर आप एन कंप्यूटिंग का एग्जांपल देखिए, जिसमें सिंपली हम क्या करते हैं, एक मेन आपका कंप्यूटर होता है या सीपीयू होता है और उसकी मदद से हम बहुत सारे टर्मिनल्स वहाँ पे क्रिएट करते हैं, जिसमें सिर्फ केवल आपका माउस एंड कीबोर्ड वहाँ पे यूज़ करना पड़ता है एंड आपको एक कंप्यूटिंग डिवाइस वहाँ पे या टर्मिनल वहाँ पे चाहिए होती है। तो एक तो आपका हार्डवेयर कॉस्ट वहाँ पे कम होता है, आपकी स्पेस वहाँ पे बढ़ जाती है। तो सिंपली अगर आप नेटवर्किंग करते हैं तो सिंपली इससे आपका हार्डवेयर कॉस्ट जो है वो भी हमारा कम होता है। नेक्स्ट है आपका इवोल्यूशन या हिस्ट्री ऑफ नेटवर्किंग, यानी कि इस सब की इन सब की शुरुआत कहाँ से हुई, पहला नेटवर्क हमारा कहाँ पे बना, तो हिस्ट्री कहें या इवोल्यूशन कहें तो पहला आपका जो है वो ये है आरपानेट। आपने लोअर क्लासेस में शायद ये पढ़ा हो। तो आरपानेट आपका सिंपली क्या है, 1969 के अंदर यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट ने एक एजेंसी को स्पॉन्सर किया या सिंपली क्रिएट किया। स्पॉन्सर बोले तो सिंपली उसकी फंडिंग वगैरह की। तो सिंपली उस टाइम पे क्या हुआ था, उस एजेंसी ने जो पहला नेटवर्क क्रिएट किया था उसी को हम आरपानेट कहते हैं। और यहाँ पे दो आपकी जो बड़ी यूनिवर्सिटी हैं यूएस के अंदर, university of California and university of Utah. तो दो ये आपकी यूनिवर्सिटी हैं, एक तो उटा है, दूसरा यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया है। तो इनके जो सिस्टम्स हैं इनको फर्स्टली कनेक्ट किया गया था और इसी नेटवर्क को हमारा आरपानेट कहा जाता है। तो सिंपल सा है, in 1969 US defence department sponsored a agency called ARPA, जो कि आपकी एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी है, and the network created by this agency was known as advance research project agency network, यानी कि आरपानेट। तो सबसे पहले एक एजेंसी को स्पॉन्सर किया यूएस डिफेंस डिपार्टमेंट ने, एंड इसने जो पहला यहाँ पे आपका जो नेटवर्क क्रिएट किया उसको हमने आरपानेट नाम दिया। एंड इसके बाद 1980s के अंदर आपका नेशनल साइंस फाउंडेशन या सिंपली एनएसएफ ने एक हाई स्पीड नेटवर्क जो है वो क्रिएट किया आरपानेट के बाद। एंड लेटर ऑन दोनों जो बड़े नेटवर्क हैं ये आप एक साथ आए और साथ में और छोटे छोटे नेटवर्क्स आए और इन्होंने ही मॉडर्न इंटरनेट को जन्म दिया। यानी कि एक तो आपका मेन जो वहाँ पे नेटवर्क था वो आरपानेट था और मिड एटीज़ में आपका एक और वहाँ पे नेटवर्क डेवलप हुआ, नेशनल साइंस फाउंडेशन ने इसे डेवलप किया, जो कि आपका एनएसएफ नेट कहलाता है। तो सिंपल सा, in mid eighties the National Science Foundation NSF created a new network called NSF net, जिसको एनएसएफ नेट कहते हैं, which was more capable than ARPANET, यानी कि आरपानेट से ज़्यादा कैपेबल था, ज़्यादा इसमें कनेक्टिविटी थी। अब देखिए कोई भी चीज़ आपकी मोर कैपेबल होती है या सिंपली एडवांस या अपडेटेड होती है कंप्यूटर में, तो आपका तब होता है जब वो दो चीज़ों को, दो पैरामीटर्स को फॉलो करता है। एक तो उसकी जो कॉस्ट है वो रिड्यूस होती है, और जिस दूसरा उसकी जो स्पीड है वो बढ़ जाती है। जैसे आपके स्मार्टफोन्स भी होते हैं तो स्मार्टफोन्स अगर अपडेट होते हैं या नए आपके आते हैं तो सिंपली एक तो उनमें आपकी स्पीड अच्छी होती है, मेमोरी अच्छी होती है, दूसरा उनकी जो कॉस्ट है वो भी कम हो जाती है। तो सिंपल सा है जिससे कि हमारा टाइम ज़्यादा बचता है, वही आपका अपडेटेड होता है। देन आपका नेक्स्ट यहाँ पे टर्म है इंटरनेट। तो इंटरनेट तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ग्लोबल सिस्टम है आपका नेटवर्क्स का, जिसमें कि आपके बहुत सारे छोटे-छोटे नेटवर्क्स हों या इंडिविजुअल कंप्यूटर्स हों, आपस में कनेक्ट होते हैं ग्लोबल नेटवर्क बनाने के लिए, जिसको हम सिंपली इंटरनेट कहते हैं। तो internet is the global system of interconnected computer networks and computer, यानी कि आपका छोटे-छोटे नेटवर्क्स को आपका कंबाइन करके या कंप्यूटर्स को आपका कंबाइन करके सिंपली एक ग्लोबल नेटवर्क अगर हम बनाते हैं तो सिंपली उसको हम इंटरनेट कहते हैं, जिसको हम नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स भी कहते हैं। और इंटरनेट आपका T C P I P protocol use करता है कम्युनिकेशन के लिए। ये एक प्रोटोकॉल है, टीसीपी यानी कि transmission control protocol and IP यानी कि इंटरनेट प्रोटोकॉल। वैसे तो इंटरनेट पे बहुत सारे आपके प्रोटोकॉल यूज़ होते हैं, आपका मेल के लिए होता है जैसे एसएमटीपी है या फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है, एफटीपी है, तो इनको तो हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन मेन जो यहाँ पे आपका प्रोटोकॉल है वो है टीसीपी आईपी। अब टीसीपी आईपी सिंपली काम क्या करता है, आपने देखा होगा इंटरनेट पे मैक्सिमम जो डेटा आपका ट्रैवल होता है वो पैकेट के फॉर्म में होता है, डेटा पैकेट्स होते हैं। तो एक बड़े से पैकेट को या जो आपका डेटा है जब भी आपका वो सोर्स से डेस्टिनेशन की तरफ जाता है तो टीसीपी उस डेटा को छोटे-छोटे पैकेट्स में डिवाइड करता है एंड आईपी हर एक जो आपका पैकेट है उसमें आपका आईपी एड्रेस डालता है ताकि वो आपका डेस्टिनेशन पे पहुंचे। तभी आपने देखा होगा जब भी आपकी कोई इमेज वगैरह लोड होती है इंटरनेट से अगर आप डाउनलोड करते हैं, आजकल तो नहीं होता, लेकिन अगर आपकी स्पीड कम है तो आपने देखा होगा एक जो इमेज है वो ब्लॉक्स के फॉर्म में वहाँ पे ओपन करती है, यानी कि एक एक पैकेट्स के फॉर्म में वहाँ पे डेटा आता है। तो आपका इंटरनेट जो है ये टीसीपी आईपी जो प्रोटोकॉल है इसकी मदद से आपका चलता है या इसलिए हमको कम्युनिकेशन में हेल्प करता है। अब नेक्स्ट हमारा जो टर्म है वो है इंटरस्पेस। अब देखिए इंटरस्पेस सिंपली एक क्लाइंट सर्वर प्रोग्राम है जिसकी मदद से एक ही टाइम पे या सॉरी आपका रियल टाइम के अंदर आपके बहुत सारे जो यूज़र्स हैं आपस में कनेक्ट होते हैं और रियल टाइम पे कम्युनिकेट करते हैं, ऑडियो के फॉर्म में हो, वीडियो हो, टेक्स्ट हो। अब देखिए आजकल जितने भी आपके मॉडर्न गेम्स हैं या सॉफ्टवेयर्स हैं उसमें आपका इंटरस्पेस ही वहाँ पे होता है, यानी कि ऐसे सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं जिससे रियल टाइम में आप साथ वाले के साथ, अपने फ्रेंड के साथ या किसी के दूसरे पर्सन के साथ आप कनेक्ट हो सकते हैं। तो सिंपल है, it is a client server software या program that allows multiple user to communicate online with real time audio video text chat features. आपने देखा होगा जितने भी मॉडर्न गेम्स हैं उसमें आजकल आपका आप वीडियो चैट कर सकते हैं, ऑडियो चैट आप कर सकते हैं, टेक्स्ट चैट आप कर सकते हैं, या व्हाट्सएप के अंदर या किसी भी मॉडर्न सॉफ्टवेयर के अंदर आपका यही जो टेक्नोलॉजी है हम लोग यूज़ करते हैं। तो ये तो कुछ बेसिक से टर्म्स हैं, कुछ और हमारे टर्म्स हैं, आपका स्विचिंग टेक्निक्स हैं, उनको भी हम डिस्कस करते हैं। उससे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं नोट्स के लिए।
तो आई होप आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो कुछ और टर्म्स हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं।
तो नेक्स्ट जो हमारा
यहाँ पे टॉपिक है वो है आपका स्विचिंग टेक्निक। स्विचिंग टेक्निक यानी कि सिंपली आपका किसी भी नेटवर्क के अंदर डेटा जो है वो किस तरीके से ट्रेवल हो रहा है। तो मेनली तीन टाइप की स्विचिंग टेक्निक हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सर्किट स्विचिंग है, देन आपका मैसेज स्विचिंग है एंड पैकेट स्विचिंग है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं सर्किट स्विचिंग। अब देखिए सर्किट स्विचिंग में जो आपका सेंडर है एंड रिसीवर है, सबसे पहले उन दोनों के बीच में एक अनब्रोकन पाथ यहाँ पे क्रिएट किया जाता है, यानी कि पहले दोनों को कनेक्ट किया जाता है एंड कनेक्ट होने के बाद ही हमारा जो डेटा है वो ट्रैवल होता है। अब यहाँ पे देखिए एक यहाँ पे फ़ायदा ये है कि आपका कनेक्शन जब हम यहाँ पे अनब्रोकन पाथ हम क्रिएट करते हैं या डेडिकेटेड पाथ भी इसको कहा जाता है, तो आपको यहाँ पे गारंटी हो जाती है कि जो आपका डेटा है वो ट्रैवल होगा ही होगा। इसका एग्जाम्पल है जैसे आपका मोबाइल सॉरी जैसे आपका टेलीफोनिक कम्युनिकेशन है या मोबाइल कम्युनिकेशन है, इसमें क्या होता है सबसे पहले हम एक अनब्रोकन पाथ, पाथ यहाँ पे क्रिएट करते हैं एंड देन हमारा जो डेटा है वो आपका ट्रेवल होता है। तो सिंपल सा है, in this technique which directly connect sender and receiver in an unbroken path. The main advantage of circuit switching is आपका guaranteed delivery, यानी कि अनब्रोकन पाथ जो आपका सेंडर एंड रिसीवर है, सेंडर हो या सिंपली रिसीवर हो या दोनों ही आपके सेंडर एंड रिसीवर हो सकते हैं, जैसा आपका टेलीफोनिक कम्युनिकेशन में होता है। तो सबसे पहले तो इन दोनों के बीच एक फिजिकल पाथ यहाँ पे क्रिएट होता है, जिससे कि ये गारंटी हो जाती है कि जो कम्युनिकेशन है वो कंप्लीट होगा या जो डेटा है वो ट्रैवल होगा ही होगा। तो नेक्स्ट आपका है यहाँ पे मैसेज स्विचिंग। अब देखिए मैसेज स्विचिंग को सिंपली आपका स्टोर एंड फॉरवर्ड स्विचिंग भी कहा जाता है। यहाँ पे क्या होता है, आपको जो मेन डेटा है उसको हम आगे जो आपकी स्विचिंग डिवाइसेस है वहाँ तक लेकर के जाते हैं। यानी कि सिंपली जैसे आपका व्हाट्सएप आप लोग यूज़ करते हैं तो सिंपली उसमें क्या होता है, जैसे हम मैसेज को सेंड करते हैं तो मैसेज अगर कंप्लीटली वहाँ नहीं जा रहा है तो सिंपली उसमें वन टिक आता है, देन डबल टिक आते हैं। इसका मतलब क्या है, जैसे वन टिक आता है तो वो आपके जो सिस्टम, आपका जो स्मार्टफोन है उससे तो वो जा चुका है, लेकिन वो इंटरमीडिएट स्विचिंग डिवाइसेज में है, यानी कि उसको हमने आगे तो फॉरवर्ड कर दिया है। यहाँ पे सिंपली आपका जैसा सर्किट स्विचिंग में होता है एक कंप्लीट पाथ नहीं बनाया जाता, लेकिन यहाँ पे इंटरमीडिएट जो आपका स्विचिंग डिवाइसेज होते हैं उनकी मदद ली जाती है। यानी कि सिंपली जो आपका, अ, इंटरमीडिएट डिवाइस है, बीच में जो डिवाइस है वो अपने बफर में या टेम्प्रेरी मेमोरी में उस मैसेज को या डेटा को स्टोर करेगा एंड देन वो आगे देखता है कि डायरेक्टली आपका जो कम-, अ, डेस्टिनेशन मशीन है या आपका स्मार्टफोन है या कंप्यूटर है, क्या वहाँ पे डायरेक्टली आपका लिंक, अ, क्रिएट हो सकता है, तब तो वो डायरेक्टली सेंड करता है, वरना वो सिंपली आगे जो उसके डिवाइस है, आगे जो स्विचिंग, अ, डिवाइस है उसको वो सेंड करता है। यानी कि यहाँ पे सिंपली स्टोर एंड फॉरवर्ड वाली जो टेक्निक है वो यूज़ होती है। यानी कि सबसे पहले मान लीजिए ये हमारा सेंडर है एंड यहाँ पे इंटरमीडिएट आपके स्विचिंग डिवाइसेज हमारे हैं एंड यहाँ पे आपका डेस्टिनेशन है। तो यहाँ पे डायरेक्टली जो डेटा है वो ट्रैवल नहीं होता, बल्कि ये जो इसके अंदर जो डेटा होगा ये हम बीच में जो आपके यहाँ पे इंटरमीडिएट डिवाइसेस होते हैं या स्विचिंग डिवाइसेस हैं उन पे आपका सेंड होता है एंड देन ये डिवाइस आगे फॉरवर्ड करता है।
तो स्टोर एंड फॉरवर्ड मेथड यहाँ पे है। This type of network is also called store and forward switching, या इस स्विचिंग को सिंपली मैंने यहाँ पे नेटवर्क लिखा है, यहाँ पे सिंपली स्विचिंग आपका आएगा, तो यहाँ पे स्विचिंग मैं लिख देता हूँ। This type of switching is also known as store and forward switching, इसको स्टोर एंड फॉरवर्ड स्विचिंग भी कहा जाता है। और इस टेक्निक के अंदर in this technique the source computer sends data to intermediate switching device, यानी कि इसमें क्या होता है, जो आपका सोर्स कंप्यूटर है वो जो डेटा है वो इंटरमीडिएट स्विचिंग डिवाइसेस को सेंड करता है, यानी कि आगे सेंड करता है, which stores the data in its buffer. In its buffer यानी कि अपनी मेमोरी के अंदर आपका टेम्प्रेरी मेमोरी जो कि आपका टेम्प्रेरीली स्टोर करता है क्योंकि उसको आगे सेंड करना है। तो यहाँ पे सिंपली ये, और देन क्या होता है, it then looks for next switching device और डेस्टिनेशन कंप्यूटर। और उसके बाद वो क्या देखता है, आगे अगर कोई स्विचिंग डिवाइस है जहाँ पे वो फॉरवर्ड कर सकता है या डायरेक्टली जो आपका डेस्टिनेशन कंप्यूटर है जहाँ पे उसको सेंड करना है। तो सिंपली जैसे हम मैसेज भी करते हैं तो उसमें सबसे पहले वो जो आपका बीच में वहाँ पे डिवाइस है, इंटरमीडिएट डिवाइस है, वहाँ पे आपका डेटा जाता है एंड देन उसको आगे फॉरवर्ड किया जाता है। तो एग्जाम्पल आपका मैसेजिंग सर्विस इसका हो गया। एंड देन हमारी जो फाइनल यहाँ पे स्विचिंग टेक्निक है पैकेट स्विचिंग, इसमें सिंपल है, इंटरनेट से जब आप डाउनलोड करते हैं इसका एग्जांपल है जिसमें आपको जो डेटा है उसको छोटे-छोटे आपके पैकेट्स में डिवाइड किया जाता है, जिसका साइज़ आपका फिक्स होता है हर एक पैकेट का और सेम होता है। तो इसमें जो आपका डेटा है उसको छोटे-छोटे पैकेट्स में डिवाइड किया जाता है और हर एक पैकेट का आपका एक सीरियल नंबर होता है, साथ में आपका उसमें आईपी एड्रेस डाला जाता है और ये काम पूरा आपका टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल ही यहाँ पे करता है। और इसको सिंपली इसमें भी आपका सेम टेक्निक यूज़ होती है जैसा यहाँ पे होती है स्टोर एंड फॉरवर्ड। तो इन पैकेट्स को आगे जो आपका इंटरमीडिएट डिवाइस है उनमें सेंड किया जाता है एंड देन वो और आपका जो आगे डेस्टिनेशन कंप्यूटर है वहाँ पे उसे सेंड करता है। बस दोनों में डिफरेंस ही यही है कि यहाँ पे आपका पैकेट्स में डिवाइड नहीं होता और यहाँ पे डायरेक्टली आपका स्टोर एंड फॉरवर्ड होता है, मेनली जैसा आपका मैसेजेस में होता है। यहाँ पे उसको हम छोटे-छोटे पैकेट्स में डिवाइड करते हैं एंड देन जब वो डेस्टिनेशन पे सारे के सारे पैकेट्स पहुँच जाते हैं, क्योंकि हर एक पैकेट में आपका आईपी एड्रेस है और हर एक जो आपका पैकेट है उसके अंदर दो चीज़ें होती है, एक तो आईपी एड्रेस होता है और दूसरा डेटा भी होता है। और जैसे ही सभी के सभी पैकेट नेटवर्क से होते हुए आपका डेस्टिनेशन पे पहुँचते हैं, देन वहाँ पे उसको रीअरेंज किया जाता है एंड उसको आपका उसका जो प्रॉपर फॉर्म था, जो उसका ओरिजिनल फॉर्म था, जैसा वो सोर्स से चला था वैसा ही आपको डेस्टिनेशन पे मिलता है। मेनली आपने देखा होगा जब आप डाउनलोड करते हैं तो ये सारा काम आपका टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल से होता है एंड ब्राउज़र में ही आपका पूरा असेंबलिंग का काम होता है। तो सिंपल है, इसका एग्जांपल है डाउनलोडिंग या अपलोडिंग सिंपली इंटरनेट से। तो in this technique data is broken into smaller parts called data packets. तो डेटा को छोटे-छोटे पैकेट्स में डिवाइड किया जाता है। Each packet contains address and data. हर एक पैकेट में आपका एड्रेस भी होता है, डेटा भी हमारा होता है। It uses TCP IP protocol and after travelling from network these packets are rearranged at destination computer.
एक बार जैसे ये सारे के सारे पैकेट्स ट्रेवल कर जाते हैं नेटवर्क से, तो इनको रीअरेंज करके उसकी ओरिजिनल फॉर्म पे लाया जाता है। तो ये आपकी स्विचिंग टेक्निक्स हैं, यानी कि डेटा किस तरीके से हमारा ट्रैवल होता है नेटवर्क पे। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी ख़त्म होती है। उससे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं नोट्स के लिए। तो आई होप आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो इसी के साथ हमारे कुछ टर्म्स यहाँ पे कंप्लीट होते हैं और साथ ही में ये वीडियो भी कंप्लीट होती है, वीडियो नंबर 37। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर 38।